Hey guys, I welcome you all to GS and law. आज हम IPC के चैप्टर 4 का पार्ट 1 करेंगे, जिसमें सेक्शन 76 टू 84 देखेंगे। ये पार्ट जनरल एक्सेप्शन से रिलेटेड है, तो आप अपनी बेयर एक्ट उठा लीजिए और हम सेक्शन 76 से शुरू करते हैं। सेक्शन 76 बात करता है किसी ऐसे एक्ट की जो कि मिस्टेक ऑफ फैक्ट की वजह से हुआ हो और जिस व्यक्ति ने उस एक्ट को किया है he believes himself to be bound by law. कुल मिला के यदि आपने कोई ऐसा कार्य कर दिया है जो कि मिस्टेक ऑफ फैक्ट की वजह से हुआ है और आपको लगा था कि आप लीगली बाउंड हैं for carrying out that act, तो ये नहीं कहा जा सकता कि आपने ऑफेंस किया है। इस चीज को और अच्छे से समझने के लिए हम इलस्ट्रेशंस को देखते हैं। अब देखिए, ए एक सोल्जर है और उसके सुपीरियर ऑफिसर के ऑर्डर के बाद उसने एक भीड़ के ऊपर फायरिंग कर दी। अब जाहिर सी बात है कि आर्मी में इन सबॉर्डिनेशन के लिए कोई भी जगह नहीं होती और इसी वजह से ए को किसी भी ऑफेंस के लिए गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। अब यहाँ पर आप एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल जलियांवाला बाग का ले सकते हैं, जहां पर जनरल डायर ने फायरिंग का ऑर्डर दिया था, लेकिन हम लोग जिन इंडिविजुअल सिपाहियों ने फायरिंग की थी उनको हम दोषी नहीं मानते, बल्कि हम सिर्फ जनरल डायर को दोषी मानते हैं। दूसरे इलस्ट्रेशन देखें तो इसमें ए एक ऑफिसर ऑफ द कोर्ट है और उसकी कोर्ट ने ऑर्डर किया है टू अरेस्ट वाई। अब ए ने इस ऑर्डर के फर्दरेंस में एक इंक्वायरी कंडक्ट की और जेड को गिरफ्तार कर लिया, believing him to be Y. मतलब यहां पर आइडेंटिफिकेशन की मिस्टेक हो गई, लेकिन ए का बिलीफ ये था कि he is bound by law for arresting Y. ऐसे केस में ये नहीं कहा जा सकता कि ए ने कोई ऑफेंस किया है। इसके बाद सेक्शन 77 में दिया है एक्ट ऑफ अ जज when acting judicially. अब कोई भी जज यदि अपनी जुडिशियल पावर्स के तहत कोई काम करता है तो वो कार्य कभी भी ऑफेंस की श्रेणी में नहीं आएगा। इसके अलावा यदि उसने गुड फेथ में कोई काम किया है जिसमें ही बिलीव्स कि वो कार्य उसको लॉ के द्वारा दिया गया है, ऐसे कार्य को भी हम ऑफेंस नहीं मानेंगे। इसके अलावा यदि किसी जजमेंट या फिर ऑर्डर के परसुएंस में आप कोई एक्ट करते हैं तो वो भी ऑफेंस नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर कुछ चीजें ध्यान रखनी होंगी। सबसे पहले तो वो ऑर्डर या फिर जजमेंट इन फोर्स होना चाहिए। मतलब मान लीजिए आपको सिविल कोर्ट से डिक्री मिल गई है, अब आपके जो ओपोनेंट हैं वो उस डिक्री के खिलाफ हाई कोर्ट के एपलेट जुरिस्डिक्शन के अंतर्गत चले गए हैं and on the first hearing high court ने आपके डिक्री के ऊपर स्टे लगा दी। ऐसे में जो सिविल कोर्ट का जजमेंट है वो इनफोर्स नहीं रह गया और अब यदि आप सिविल कोर्ट के जजमेंट को एनफोर्स करने की कोशिश करते हैं despite the stay of the high court, तो आपको सेक्शन 78 के अंतर्गत नहीं कवर किया जाएगा। अच्छा, एक और चीज ध्यान रखिएगा कि इसमें कोर्ट के जुरिस्डिक्शन का कोई भी असर नहीं पड़ेगा मतलब मान लीजिए ए और बी के बीच में एक केस है। मान लीजिए ए ने एक तहसील से ऑर्डर ले लिया, क्योंकि उसको लगा कि जो प्रॉपर्टी इन डिस्प्यूट है, उसके ऊपर उसी तहसील का जुरिस्डिक्शन है। हाउएवर इस ऑर्डर के खिलाफ बी हाई कोर्ट में पहुँच गए और ये कहा कि ए ने गलत तहसील से अपने फेवर में ऑर्डर पाया है। अब देखिए जो सिविल साइड का मैटर है, उसमें तो बी को रिलीफ मिलेगी, बट जो ए का कंडक्ट है कि उसने गलत तहसील से ऑर्डर ले लिया, उस कंडक्ट को हम ऑफेंस नहीं मान सकते because he believed that such court had jurisdiction. अब देखिए IPC में मिस्टेक ऑफ फैक्ट को इग्नोर किया जा सकता है, हाउएवर मिस्टेक ऑफ लॉ को कभी भी इग्नोर नहीं किया जा सकता। अब मिस्टेक ऑफ लॉ और मिस्टेक ऑफ फैक्ट के बीच में अगर आपको डिफरेंस लिखने को आता है तो आप सेक्शन 79 को साइट कर सकते हैं। इसमें दिया गया है कि अगर किसी व्यक्ति को लगता है कि he is justified by law या फिर किसी मिस्टेक ऑफ फैक्ट की वजह से उसको ये लगता है कि he is justified by law तो कंडक्ट अ पर्टिकुलर एक्ट। अब यहाँ पर दो प्रोबेबिलिटीज हैं, एक तो वो पर्सन जस्टिफाइड है और दूसरा he believes himself to be justified. ऐसे में अगर कोई व्यक्ति ऐसा एक्ट करता है तो he has done no offence. यहाँ पर दो कंडीशंस को ध्यान रखिएगा, एक तो जस्टिफाइड बाय लॉ और दूसरा mistake of fact and not by reason of mistake of law in good faith believes himself to be justified by law. आइए इससे रिलेटेड इलस्ट्रेशन देखते हैं। अब ए ने जेड को देखा कि जेड ने मर्डर किया है, लेकिन उसको कंफर्म नहीं है, बल्कि इट अपियर्स टू हिम कि जेड ने मर्डर किया है। अब देखिए सीआरपीसी में अरेस्ट बाय प्राइवेट पर्सन्स भी दिया गया है और ऐसे केस में ए के पास पावर है कि वो जेड को एप्रीहेंड करके पुलिस के पास ले जाए। अब ए की यहाँ पर गुड फेथ है और उसने जेड को एप्रीहेंड कर लिया and turned him over to proper authorities. अब यहाँ पर ए ने कोई भी ऑफेंस कमिट नहीं किया है, चाहे बाद में ये पता चले कि जेड का एक्ट एक सेल्फ डिफेंस था। इसी वजह से यहाँ पर लिखा हुआ है कि इट अपियर्स कि जेड ने मर्डर किया है और इस वजह से ए ने उसको एप्रीहेंड किया था। इसके बाद सेक्शन 80 में एक्सीडेंट के बारे में दिया गया है और ये कहा गया है कि nothing is an offence which is done by accident और मिसफॉर्चून। अब एक्सीडेंट तो समझ में आता है, बट मिसफॉर्चून का क्या अर्थ है? मान लीजिए आप फर्स्ट फ्लोर पे किसी एयर कंडीशनर को ठीक कर रहे हैं। अब उसको ठीक करते समय वो एयर कंडीशनर गिर जाता है और ग्राउंड फ्लोर पे चल रहे एक पेडेस्ट्रियन पे वो एयर कंडीशनर गिर जाता है। अब जाहिर सी बात है, ना यहाँ पर इंटेंशन था और ना ही आपको पता था कि ये एयर कंडीशनर खुल के किसी पेडेस्ट्रियन के ऊपर गिर जाएगा। अब ऐसे डेथ के पीछे कोई भी रीजन नहीं है and hence it is misfortunate. लेकिन यहाँ पर कुछ चीजें जरूरी हैं कि आपका ना तो कोई क्रिमिनल इंटेंशन होना चाहिए और ना ही नॉलेज होनी चाहिए, और आप जो एक्ट कर रहे हैं it should be done in a lawful manner by lawful means and with proper care and caution. अब सिमिलर एग्जाम्पल ले लीजिए।
इस एयर कंडीशनर में पर्टिकुलरली वो नट्स एंड बोल्ट्स खराब हैं, जिसकी वजह से ये एसी खिड़की से जुड़ा हुआ है। अब इसको जब आप ठीक कर रहे हैं, तब आपको पता है कि the air conditioner can fall down और किसी भी पेडेस्ट्रियन को इसकी वजह से चोट लग सकती है। अब यहाँ पर आपको एक तो नॉलेज थी और दूसरा, आपने प्रॉपर केयर एंड कॉशन नहीं लिया। मतलब आप ऐसा भी कर सकते थे कि एसी के नीचे वाले रास्ते को बंद कर दें या फिर वहाँ पे डेंजर का साइन लगा दें, लेकिन आपने ये सब चीजें नहीं की। ऐसे केस में आपको सेक्शन 80 ऑफ IPC का बेनिफिट नहीं मिलेगा। अब सेक्शन 80 के एप्लीकेशन के बारे में Atmendra versus state of Karnataka 1998 में काफी अच्छे से बताया गया है। यहाँ पर सेक्शन 80 के इंटेंट को कोर्ट ने डिस्क्राइब किया और ये कहा कि अगर किसी व्यक्ति को सेक्शन 80 का बेनिफिट लेना है तो उसको फॉलोइंग चीजें दिखानी होंगी। पहला तो जो भी एक्ट किया गया है it is without any criminal intention या फिर नॉलेज। दूसरा, the act has been done in a lawful manner by lawful means. और तीसरा, act was done with proper care and caution. इसके बाद सेक्शन 81 में दिया गया है कि ऐसा act which is likely to cause harm but उस एक्ट के पीछे कोई भी क्रिमिनल इंटेंट नहीं है, बल्कि इंटेंशन ये है कि कोई और हार्म प्रिवेंट किया जा सके। यहाँ पर एक बात ध्यान रखेगा कि avoiding other harm to person और प्रॉपर्टी, यानी कि अगर प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करने के लिए यदि आपने कोई ऐसा काम किया है which is likely to cause harm, लेकिन आपने ऐसा कार्य किसी भी क्रिमिनल इंटेंशन से नहीं किया बल्कि गुड फेथ में किया है for preventing harm to property और person. For example A, B और सी तीन पड़ोसी हैं। अब बी के पास एक बहुत बड़ा बुल है जो कि सी के ऊपर अटैक कर देता है। अब ए ने सी को बचाने के पर्पस से इस बुल को इंजर्ड कर दिया। अब जाहिर सी बात है कि यह बी की प्रॉपर्टी थी जिसको कि ए ने इंजर्ड कर दिया, बट यहाँ पर जो ए का एक्ट है वो पहली बात तो सी को बचाने के लिए था और दूसरा it was in good faith, और इसमें ए का इंटेंशन ये नहीं था कि वो बुल को चोटिल करे, बल्कि उसका कोर इंटेंशन ये था कि सी को बचाया जा सके। तो he had no criminal intention. ऐसे केस में ए को सेक्शन 81 ऑफ IPC का बेनिफिट मिलेगा। इसके बाद इस चीज को एक्सप्लेन किया गया है कि क्या किसी हार्म को प्रिवेंट करने के लिए यदि कोई एक्ट किया गया है तो that act is justified और नॉट। मतलब ऊपर वाले इलस्ट्रेशन के परिप्रेक्ष्य में बात करें तो ये देखा जाएगा कि क्या ए का एक्ट जस्टिफाइड था, मतलब क्या ए के पास और कोई ऑप्शंस नहीं थे। लेकिन ये सभी चीजें रिटेल बेसिस पे डिसाइड होंगी, यानी कि case by case, because this is a question of fact and not a question of law. अब देखिए 1966 के वीदा मेंसेस वर्सेस यूसुफ खान के केस में सवाल ये उठा कि जो टर्म है कॉजिंग हार्म, इस हार्म में क्या फिजिकल इंजरी आएगी? ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज को साफ कर दिया कि हार्म इंक्लूड्स फिजिकल इंजरी। इसके बाद हाल ही में 2018 का common cause versus union of India भी है।
इस केस में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सेक्शन 81 के केस में एलिमेंट्स देखे जाएँगे। पहला कि act is done without any criminal intent to cause harm, ये हो गया पहला। दूसरा है in good faith and for preventing other harm. तो टोटल दो एलिमेंट्स देखे जाएँगे बिफोर अप्लाइंग सेक्शन 81 ऑफ IPC. इसके बाद सेक्शन 82 में दिया गया है act of a child under 7 years of age. Simple सीधी सी ये बात समझिए कि 7 साल से नीचे का यदि कोई बच्चा है तो उसके एक्ट को ऑफेंस नहीं माना जाएगा। इसके बाद बात की गई है act of a child above 7 years but under 12 years of immature understanding, मतलब 6 से 12 साल के बीच में बच्चे की एज है but he is of immature understanding. Immature understanding का अर्थ है कि ही कैन नॉट जज the nature and consequences of his conduct, मतलब उसने जो एक्ट किया है उसका नेचर क्या है और उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं, इसके बारे में उस चाइल्ड को नहीं पता, तो हम उस चाइल्ड के एक्ट को ऑफेंस नहीं मानेंगे। अब लास्ट में सेक्शन 84 में दिया गया है कि act of a person of unsound mind. अब देखिए यहाँ पर सिर्फ अनसाउंड माइंड ही नहीं बल्कि कुछ चीजें और देखी जाएँगी। पहली चीज तो उसका एक्ट के पीछे अनसाउंडनेस ऑफ माइंड ही रीजन है। इसके अलावा that person is incapable of knowing the nature of the act, और उसको नहीं पता है कि जो भी वो एक्ट कर रहा है इट इज ईदर रॉन्ग और कॉन्ट्ररी टू लॉ। ऐसे केस में व्यक्ति के एक्ट को सेक्शन 84 ऑफ IPC का बेनिफिट मिलेगा। तो ये था हमारा एनालिसिस चैप्टर 4 के पार्ट 1 का, जिसमें आज हमने सेक्शन 76 टू 84 ऑफ IPC कवर किया है। नेक्स्ट वीडियो में हम बाकी का चैप्टर 4 देखेंगे। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और रेगुलर अपडेट्स के लिए नोटिफिकेशन आइकन को जरूर यूज कीजिए। Thanks for listening. जय हिंद।